Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं ऐसे लड्डू जो आपकी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद हैं, जिससे आपके जोड़ों का दर्द, कमर का दर्द और शरीर की कमजोरी दूर होती है। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए गोंद, कटा हुआ बादाम, मखाने और खरबूजे की गिरी। अब हम सारे ड्राई फ्रूट्स को फ्राई करेंगे। सबसे पहले मैंने ली है खरबूजे की गिरी। मैंने इसमें एक टेबलस्पून घी डाला है और अब इसको फ्राई कर रही हूँ। इसको तब तक फ्राई करूँगी जब तक ये तड़कने ना लग जाए और इसका रंग लाइट पिंक ना हो जाए। अब मैंने बादाम ले लिए हैं और इसको एक चम्मच घी डाल दिया है और इसको फ्राई कर रही हूँ। इसको तब तक फ्राई करना है जब तक ये लाइट पिंक ना हो जाए, मध्य आंच पे करना है। अब मैंने गोंद को फ्राई करने के लिए कढ़ाई में घी चढ़ा दिया है। गोंद को फ्राई करने के लिए बहुत ज़्यादा घी की ज़रूरत होती है और अब मैं इसमें गोंद डाल रही हूँ। गोंद हमेशा तेज़ घी में ही डालना है और गैस मध्य आंच होनी चाहिए और इसको लाइट पिंक होने तक आपको फ्राई करना है। गोंद कच्चा नहीं रहना चाहिए। अब मैंने एक किलो आटा ले लिया है। अब इसको भुनना है। अब मैंने आटा भुनने के लिए कढ़ाई में घी चढ़ा दिया है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। जैसे ही घी पिघल जाए, अब आपको इसमें आटा डाल देना है। आटे को हमेशा मध्य आंच पर सेकना है, क्योंकि अगर आप आंच तेज करेंगे तो यह जल जाएगा। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, आटा लाइट ब्राउन हो चुका है और अब हम इसको उतार लेंगे और ठंडा होने तक इंतज़ार करेंगे। अब जो गोंद मैंने फ्राई किया था, अब उसको कटोरी की सहायता से मैं क्रश कर रही हूँ ताकि वो मोटा मोटा मुंह में ना आए। ठंडे हुए आटे में मैं सारे ड्राई फ्रूट्स मिला रही हूँ। अब मैं इसमें बूरा मिला रही हूँ। मैंने एक किलो आटा लिया था और इसमें मैंने डेढ़ किलो बूरा डाली है। अब हम इन सब चीज़ों को अच्छी तरीके से मिलाएंगे। बहुत अच्छी तरीके से मिलाना है ताकि ये अच्छी तरीके से मिल जाए और मिक्स हो जाए। सारे ड्राई फ्रूट्स एंड बूरा आपस में मिक्स हो जाए, जैसा कि आप देख रहे हैं।
अब इस मटेरियल के मैं लड्डू बाँध रही हूँ, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। लड्डू बन के तैयार है। देखिए लड्डू बन गए हैं। ये लड्डू बहुत ही ज़्यादा आपकी सेहत के लिए फ़ायदेमंद हैं। यह लड्डू खासकर सर्दियों में खाए जाते हैं और एनर्जी से भरपूर होते हैं। Thank you.